नमस्कार, peptech टाइम मध्य प्रदेश समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवेंद्र शुक्ला। सिवनी जिले के पेंच नेशनल पार्क में इन दिनों हाथियों की काफी खातिरदारी हो रही है। दरअसल उनके लिए 5 दिनों का रिजुविनेशन कैंप लगाया गया है। इस कैंप के माध्यम से जहां उनकी सेवा सुबह से शुरू हो जाती है, नहलाना धुलाना, तेल मालिश और इसके अलावा उन्हें भरपूर व्यंजन भी खाने के लिए दिए जा रहे हैं। सिवनी में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी पेंच टाइगर रिजर्व में हाथियों के लिए 5 दिवसीय रिजुविनेशन कैंप का आयोजन किया जा रहा है। 26 सितंबर से 30 सितंबर तक चलने वाले इस कैंप का शुभारंभ क्षेत्र संचालक पेंच टाइगर रिजर्व विक्रम सिंह परिहार के द्वारा किया गया। वर्तमान में पेंच टाइगर रिजर्व में 5 पालतू हाथी हैं। सबसे पहले हाथियों को नहलाकर नीम के तेल से मालिश की गई और मालिश के बाद उनके नाखून भी काटे गए। इस दौरान पेंच टाइगर रिजर्व सिवनी के वन्य प्राणी चिकित्सक डॉक्टर अखिलेश मिश्रा द्वारा हाथियों का स्वास्थ्य परीक्षण किया गया। हाथियों के महातों और चारा कटरों को उनके स्वास्थ्य संबंधी आवश्यक निर्देश दिए और उसके बाद मौसमी फलों, नारियल, केला, गन्ना, अनानास, गुड़ और रोटी देकर भरपेट भोजन भी कराया गया।